कहानी शुरू होती है और हम एक छिपकली के जहांट के बाल जखमिलंड को देखते हैं जो अपने कॉलेज में होता है वो एक लड़की के बास जाता है और उसे अपने साथ प्रोम पर चलने के लिए पूछता है लेकिन उसकी जहांट जैसी शकल देखकर वो लड़की उसे मना कर देती है और वहां से चली जाती है तभी हमाँ पर एंट्री होती है होट एंड सेक्सी गंड मरी की जो की इतनी ज़्यादा खूपसूरत थी कि पूरा कॉलेज उसकी लेने के लिए तरस्ता था जखमिलंड जब गंड मरी को देखता है तो उसे पहली नजर में ही उससे प्यार हो जाता है इसके बाद हम बंद बल्प को देखते है जो की दिमाग से पूरा बावली गांड होता है और कॉलेज के कुछ लड़के उसे परेशान कर रहे होते हैं जखमी लंड उसे बचाने उसके पास आता है लेकिन वो लोग जखमी लंड को ही जखमी कर देते हैं लेकिन तभी माँ पर गंडमरी आ जाती है और हमें पता चलता है कि बंद बल्ब गंडमरी का सगा भाई है गंडमरी जखमीलंड की बहादूरी से इंप्रैस हो जाती है और उसे अपने साथ प्रॉम पर चलने के लिए पूछती है ये सुनकर जखमीलंड खुश हो जाता है और उसे तो विश्वास ही नहीं हो रहा था कि इतनी खुबसूरत लड़की उस जैसे जहाटू के साथ प्रॉम पर कैसे जा सकती है अगले दिन जब जखमीलंड ये बात अपने दोस्तों को बताता है तो कोई भी उस पर विश्वास नहीं करता वो कहते हैं कि बोसडी के अपने आपको देख गदे के टटे भी तेरे से ज़्यादा खुबसूरत होते हैं और गंडमरी तेरे साथ डेट पर जाना चाती है प्रॉम पर ले जाने आया हूँ इस पर काला आदमी कहता है कि गंडमरी तो पहले ही अपने बॉइफेंड के साथ प्रॉम पर चली गई है अब ये सुनकर जखमिलंड मायूस हो जाता है और वहां से जाने लगता है लेकिन तभी अंदर से उसकी मा बहार आती है और कहती है कि ये नेवला तो बस मजाक कर रहा है गंडमरी अंदर ही है और वो उसे घर के अंदर बुला लेती है फिर थोड़ी देर बाद गंडमरी त जाता है और उसे एक बॉल गिफ्ट करता है लेकिन तभी बंद बल्ब के अंदर एक पागल सूर की आत्मा जाती है और वो जखमी लंड को कुत्ते की तरह मार मार कर उसका भूत बना देता है फिर गंड मरी उसे बताती है कि इसके पिछवाडे में सूर का खड़ा बाल है और इसके कानों पर हाथ लगाता है तो ये उसके पिछे जंगली सूर की तरह बढ़ जाता है अब इसी दोरान गंड मरी की द्रेस खड़ाब हो जाती है तो वो एपनी ड्रेस को चेंच करने के लिए अपनी माम के साथ रूम में चली जाती है तबी जखमी लंड को Phylak Lewis का lab जा कि शाद जखमी लंड मेरी बेटी को नंगी देखकर अपनी हाध गाड़ी चला रहा है लेकिन जखमी लंड कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है इसी दोरन जब वो अपनी पैंड की जिप को बंद कने लगता है तो उसका लंड उसकी जिप में फस जाता है जिसके दर्ध से जखमी लंड के प्राण निकल जाते है वो जोर जोर से चिलाने लगता है और उसकी चिलाने की आवास सुनकर सभी घर वाले टॉलेट के बाहर आ जाते है इसके बाद गंड मरी का बाप जखमी लंड की मदद करने के लिए अंदर जाता है लेकिन जब वो उसके लोडे को देखता है तो वो भी हैरान हो जाता है कि इसने तो कता ही अपने लोडे का गला गोट रखा है इसके बाद वो गंडमरी की मॉम को वहाँ पर बुलाता है और जब वो भी उसके लोडे को देखती है तो वो भी हैरान हो जाती है कि इसने इसको चैन में फसाया कैसे है इसी दोरन वहाँ पर एक पुलिस वाला आ जाता है और वो भी उसके लंड को देखकर हैरान हो जाता है अब देखते ही देखते ही ये बात पूरे शहर में फैल जाती है और सबी जखमी लंड के फसे लोड़े को देखने के लिए वहाँ पर आने लगते हैं लेकिन इसी दोरान वो पुलिस वाला उसके लोड़े को जिप से निकालने की कोशिश करता है लेकिन इससे उसका लोड़ा और भी ज़दा जखमी हो जाता है और उसे हस्पताल ले जाने के लिए वहाँ पर एंबुलेंस बुलाई जाती है वहीं शेयर के सबी लोगों को इस ब लेकिन अभी भी वो उससे उतना ही प्यार करता है और एक दिन वो उससे ढूंड कर रहेगा इसके बाद वो अपने एक दोस्स समीर फुद्धी से मिलने जाता है और उसकी वाइफ और बच्चों को देखकर कहता है कि मैं भी तेरी तरह अपनी लाइफ में सैटल होना चाता ह किसी अच्छी सी लड़की से शादी करके इस पर समीर फुद्धी कहता है तो तू कोई अच्छी सी गल्फेंड क्यों नहीं बना लेता लेकिन जखमी लंड कहता है कि मैं अभी भी गंड मरी से प्यार करता हूं और मुझे पता चला है कि वो अपनी फैमली के साथ मायामी शि जाता है और इस डिटेक्टिव का नाम होता है ठोकुमल अब ठोकुमल उसका ये काम करने के लिए रैडी हो जाता है और वो गंड मरी का पता लगाने सिधा मायामी पहुच जाता है वहां पहुचते ही ठोकुमल गंड मरी के घर जाता है और उसके घर के बाहर से उस पर नज अब ठोकुमल गंडमरी का पीछा करने लगता है और उसे पता चलता है कि उसे गॉल्फ खेलना बहुत पसंद है फिर गॉल्फ खेलने के बाद वो अपनी कुछ छिनाल सहीलियों के पास जाती है जहां पर वो बताती है कि उसे एक ऐसा लड़का चाहिए जो नेपाल से हो और पेशे से एक आर्किटेक्ट हो और जब तक उसे ऐसा लड़का नहीं मिलता वो अपनी उंगलियां गुसा कर ही काम चलाएगी वहीं ठोकुमल भी बैठा होता है और उसकी ये बाते सुन रहा होता है फिर रात को वो गंडमरी की खिड़की से उसे देखने लगता है जहां प अगले दिन ठोकुमल जखमिलंड से मिलता है और उसे जूट बोलता है कि गंडमरी की शादी हो चुकी है वो भी तीन-चर अलग-अलग आद्मियों के साथ और उसके 4-5 बच्चे भी हैं इसके अलावा वो अपाही जो चुकी है और अब वो वीलचेयर पर है दरसल यहां प जब जखमिलंड गंडमरी की फोटो देखता है तो उसे लगता है कि भले ही उसकी शादी हो चुकी हो लेकिन वो अभी भी उससे प्यार करता है इसलिए फिर भी वो उससे मिलने के ले जाएगा इसलिए अगले दिन वो ठोकुमल के पास जाता है लेकिन यहां पर उसे पता चलता है कि ठोकुमल भी अब मायामी शिफ्ट हो रहा है जखमिलंड उसे पूछता है कि तुम मायामी क्या करने जा रहे हो तो ठोकुमल उसे बताता है कि उसे वहां पर एक जौब आफर मिला है फिर जखमिलंड उसे बोलता है कि उसने इस बारे में काफी सोचा और उसे प्रियामी की तरफ निकल पड़ता है अब वहां पहुचकर वो सिधा गंडमरी के पास जाता है और उससे बात करने की कोशिश करता है लेकिन गंडमरी उस जैसे चूतिय को कहां भाव देने वाली थी इसलिए जब ठोकुमल बातोई बातों में उससे बताता है कि वो नेपाल स है और पेशे से एक आर्किटेक्ट है तो गंडमरी उससे इंप्रेस हो जाती है और उसे अपने साथ डेट पर चलने के लिए पूछती है फिर उसी रट ठोकुमल गंडमरी के घर में आता है लेकिन गेट पर उस बुढ़िया का कुत्ता था जो उस पर गुराने लगता है त इसके बद वो और बुढ़िया उसके लिए कुछ पीने के लिए लाने किचन में जाते हैं लेकिन तभी ठोकुमल देखता है कि ज़्यादा नशा होने की वज़े से वो कुत्ता कुत्ते की मौत मर चुका है लेकिन फिर भी वो उन दोनों के वापस आने से पहले उसे हो जाता है इसके बद गंडमरी और ठोकुमल साथ में डेट पर जाते हैं लेकिन गंडमरी ठोकुमल को एक आर्किटेक्ट एक्जिबीशन में ले जाती है जहां पर उसकी मुलाकत गंडमरी के एक दोस लंगडे से होती है जो कि एक आर्किटेक्ट होता है वो ठोकुमल से प पहले ठोकुमल उससे पूछता है कि क्या वो उसकी चूचियां दबा सकता है जिस पर गंडमरी उसे हाँ बोल देती है फिर ठोकुमल उसके पास जाता है और उसकी दोनों चूचियों को दबा दबा कर उसमें से सारा रस निकाल देता है फिर अगले दिन जब गंडमरी अपने सारी बाते सुन रहा होता है अब ठोकुमल को जल्दी से जल्दी इसका कोई solution निकालना था नहीं तो वो कभी भी गंड मरी को बजा नहीं पाएगा वहीं दूसी तरफ हम जखमी लंड को देखते हैं जिसे अपने एक दोस से पता चलता है कि गंड मरी शादी शुदा नहीं है इसलिए वो अपने दोस समीर फुद्दी के साथ मिलकर गंड मरी से मिलने मायामी जा रहा होता है फिर उसी रातम गंड मरी और उसकी छिनाल सहीलियों को देखते हैं जो की छुपकर ठोकुमल की बाते सुन रही होती हैं यहाँ पर ठोकुमल भी उन्हें जान बूच कर अपनी बाते सुनाता है और कहता है कि मैं कोई आर्किटेक्ट नहीं बलकि एक बहुत बड़ा शोशल वर्कर हूँ जिसने पूरी दुनिया में लोगों की मदद की है लेकिन मैंने गंड मरी को जूट बोला क्योंकि मैं उससे प्यार करता था इसके बाद वो गंड मरी को सब कुछ बताने के लिए उसके घर पर आता है लेकिन गंड मरी उससे अब इतना इंप्रेस्ड हो चुकी थी कि वो उस पर लपक कर उसे चूसना शुरू कर देती है वहीं अगले दिन जखमीलंड भी मायामी पहुच जाता है और जब वो वहाँ पर गंड मरी और ठोकुमल को चुमा चाटी करते वे देखता है तो वो उससे गालियां देता है कि ये मादर्चो इतना बड़ा भेन का लोड़ा है कि इसने मुझे चूतिया बनाया ताकि वो खुद गंड मरी की ले सके इसी दोरन गंड मरी का भाई बंद बल्ब जखमीलंड को देख लेता है जिससे गंड मरी को भी पता चल जाता है कि जखमीलंड यहां पर उससे मिलने आया है अब यहां पर गंड मरी उससे देखकर बहुत खुश होती है क्योंकि अब वो पहले से बहुत ज़दा handsome हो चुका था फिर बातोई बातों में जखमी लंड उसे अपने साथ डेट पर चलने के लिए पूछता है जिस पर गंड मरी भी उसे हा कर देती है फिर उसी रात लंगडा गंड मरी के पास आता है और उसे बताता है कि ठोकुमल कोई शोशल वर कर नहीं है बलकि वो एक क्रिमिनल है जिसने कई लोगों का मर्डर किया है अबे सुनकर गंड मरी शौक डो जाती है और वहीं बार ठोकुमल भी उसकी बाते सुन रहा होता है और सोचने लगता है कि इस भेन के लोड़े का कुछ करना ही पड़ेगा फिर जब लंगडा गंड मरी के घर से बाहर आता है तो ठोकुमल देखता है कि ये साला तो लंगडा भी नहीं है और ये सिर्फ नाटक कर रहा था उसी रच जखमी लंड को गंड मरी के साथ डेट पर जाना था तो वो बहुत ज़दा नर्वस था तब ही समीर फुद्दी उसे कहता है कि तू जाने से पहले अपनी हाध गाड़ी चला ले इससे तू रिलाक्स हो जाएगा अब समीर फुद्दी की बाद सुनकर जखमी लंड अपनी हाध गाड़ी चलाने लगता है लेकिन जैसे ही उसका माल छूटता है तब ही गंड मरी भी उसके घर पर आ जाती है अब अपना माल साफ कने के लिए जखमी लंड जब नीचे देखता है तो उसका माल वहाँ पर नहीं होता जखमी लंड को लगता है कि शायद उसका माल बाथरूम में ही गिरा होगा इसलिए वो उसे वहीं छोड़कर गंड मरी से मिलने के लिए दरवाजा खोलता है पर तब ही गंड मरी की नजर उसके कान पर पड़ती है जहां पर उसका मल चिपका हुआ था अब गंड मरी को लगता है कि शायद ये हेर जैल है तो वो उसे उतार कर अपने बालों में लगा लेती है वहीं दूसी तरफ हम ठोकू मल को देखते हैं जो कि लंगडे को दबोच लेता है और उसे पीटने लगता है तभी उसे पता चलता है कि ये साला तो आर्किटेक्ट भी नहीं है और ये सिरिफ एक डिलिवरी बॉय है तभी लंगडा उसे पताता है कि मैं गंड मरी से बहुत प्यार करता हूँ और जबसे मैंने उसे देखा है तब से मैंने हिला हिला कर अपनी पूरी टंकी खाली कर दी है उदर गंडमरी और जखमीलंड साथ में डिनर पर जाते हैं जहांपर वो दोनों काफी इंजॉय करते हैं फिर जखमीलंड उसे बताता है कि वो एक राइटर है और अपने एक बुक पर काम कर रहा है वहीं वो दोनों चूतिये भी उन दोनों की बाते सुन रहे होते हैं और उन्हें लगता है कि अब गंडमरी शाय जखमीलंड को पसंद करने लगेगी तबी ठोकुमल को एक आइडिया आता है और वो नीचे से दो गांजे की गोली गंडमरी के घर में फैकता है जहां पर वो बुडिया और उसका कुत्ता उस गोली को खा लेते हैं इसके बातोई बातों में गंडमरी जखमीलंड को गचा गच करने के लिए अपने घर में बुलाती है लेकिन जब वो दोनों घर में पहुंचते हैं तो वो देखते हैं कि बुडिया के अंदर खली की पावर आ चुकी है और वो सोफे को एक हाथ से उठा कर सफाई कर रही होती है तबी गंडमरी जखमीलंड से कहती है कि तुम जाकर उस कुत्ते को देखो कहीं वो टॉयलेट को गंडा ना कर दे फिर जैसे ही जखमीलंड उस कुत्ते को देखने जाता है वो गंजेडी कुत्ता जखमीलंड पर तूट पड़ता है जिसके बाद उन दोनों के बीच में होती है एक खतरनाक फाइट अब इस फाइट में उस कुत्ते की तो सारी हड़ियां तूट जाती है लेकिन जखमीलंड और गंडमरी के बीच में और भी नजदीकियां बढ़ जाती है अब उन दोनों के बीच में सब कुछ अच्छा ही चल रहा होता है लेकिन एक दिन गंडमरी को एक लैटर मिलता है फिर कुछ दिनों बाद जब गंडमरी क्लिनिक से वापस अपने घर पर आती है तो वहाँ पर समीर फुद्धी होता है जो उसे बताता है कि वो लैटर मैंने ही तुमें भेजा था वो गंडमरी से कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और मैं तुमें बजाना चाता हूँ जिसके बाद वो गंडमरी पर तूट पड़ता है लेकिन तभी महाँ पर ठोकुमलो लंगड़ा आ जाते हैं और समीर को उससे बचा लेते हैं फिर कुछ देर बाद वहाँ पर जखमी लंडा जाता है और वो समीर फुद्दी को कहता है कि तुम गंडमरी के पीछे क्यो पड़े हो तुमारी तो इतनी सुन्दर वाइफ और बच्चे हैं लेकिन इस पर समीर फुद्दी उसे कहता है कि गंडमरी की चूचियां बहुत सॉलेड है और मैं इनी चूचियों पर फिदा हूँ अब सभी एक एक करके गंड मरी को अपनी गल्फेंड बनने के लिए कहते हैं लेकिन गंड मरी सभी को मना कर देती है क्योंकि उन सभी बहन के लोडों ने उसे धोके से पाने की कोशिश की थी तभी वहाँ पर जखमी लंड एक आदमी को लेकर आता है जो कि गंड मरी का एक्स बॉइफेंड था और वो उससे अभी भी प्यार करता था जखमी लंड कहता है कि सिर्फ एक यही आदमी है जिसने गंड मरी को कभी भी जूट नहीं बोला जिसके बद वो उस आदमी को गंड मरी को सौप कर रोता हुआ वहाँ से चला जाता है अब वो वहाँ से जाईरा होता है तभी गंड मरी भागते वे उसके पास आती है और कहती है कि मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ जिसके बाद वो दोनों एक दूसरे को किस करते हैं और इसी के साथी ये फिल्म यही खत्म हो जाती है